Hello students, how are you all? I hope you all are fine and safe at home. Welcome all of you in Hindi class. बच्चों, अब तक हमारे पार्ट 26 तक कंप्लीट हो चुके हैं और इसका अभ्यास कार्य प्रश्न उत्तर भी हो गए हैं। प्रश्न उत्तर हमने शब्दार्थ और प्रश्न उत्तर ये नोटबुक में लिखे हैं। आई होप आप लोगों ने भी नोटबुक में कंप्लीट कर लिए होंगे और बुक वर्क भी कंप्लीट कर लिया होगा। बच्चों, अब एग्जाम्स आपके पास में हैं, आपका काम कंप्लीट होना चाहिए, लर्निंग भी, रिटर्न भी। ओके, आज हम रीड करेंगे पार्ट सताइस, सेहत की बात। सेहत क्या होता है? हमारी जो शरीर की जो हालत होती है वो अगर खराब है या अच्छी है, वो हमारी सेहत ही है। ठीक है, सेहत की बात इस पाठ में हो रही है। जब हम अच्छी चीजें खाते हैं तो फ्रूट हो गए, ड्राई फ्रूट, फ्रूट्स, फल, सब्जियां, उससे हमारी सेहत जो है, हमारी तबीयत जो है ठीक रहती है। अगर हम फास्ट फूड वगैरह ज़्यादा खाते हैं, हल्का फुल्का कभी कभार तो कभी ख़राब नहीं करता, लेकिन बहुत ज़्यादा अगर हम खाते हैं तो उस पर हमारी सेहत पे असर होता है, वो हमारी तबीयत को ख़राब कर देता है। इसलिए फास्ट फूड से बचना चाहिए। इस पाठ में एक ऐसे लड़के की कहानी है, एक लड़के के बारे में बताया गया है जो बहुत ज़्यादा फास्ट फूड खाता है, जिससे उसकी तबीयत बिगड़ जाती है। आइए पढ़ते हैं क्या होता है। आज जब समीर स्कूल से घर आया तो वह खुश नहीं था। <clears throat> आज जब <clears throat> समीर स्कूल से घर आया तो वह खुश नहीं था। मम्मी ने पूछा, क्या हुआ बेटा, क्या तबीयत ठीक नहीं है? समीर ने मुंह फुलाकर कहा, मम्मी मैं स्कूल नहीं जाऊंगा। आज जब समीर स्कूल से घर आया तो वह खुश नहीं था। मम्मी ने पूछा, क्या हुआ बेटा, क्या तबीयत ठीक नहीं है? समीर ने मुंह फुलाकर कहा, नहीं मम्मी मैं स्कूल नहीं जाऊंगा। मम्मी बोली, क्यों, क्या हुआ? समीर ने कहा, मम्मी ये शब्द के आगे जब ये लगा होता है ना, तो वो जो आगे बात लिखी होती है वो बात इसने कही, और ये जो बात लिखी है इसके आगे मम्मी लिखा हुआ है ना, तो ये बात मम्मी ने कही। इसका मतलब ये होता है। तो समीर ने कहा, मम्मी आज स्कूल में सब बच्चों की दौड़ कराई गई, मुझसे भागा नहीं जा रहा था, सब बच्चे मुझ पर हंस रहे थे। मम्मी ने कहा, किसी की हंसी उड़ाना सचमुच बुरी बात है। समीर ने कहा, लेकिन मम्मी मुझसे दौड़ा क्यों नहीं गया? मम्मी ने कहा, क्योंकि तुम मोटे हो। ये देखो, है ना ये मोटा।
समीर ने कहा, मुझमें तो ज़्यादा ताकत होनी चाहिए, हाथी भी तो मोटा होता है, देखो वह कितना ताकतवर होता है। मम्मी ने कहा, मोटे होने का मतलब ताकतवर नहीं होता, ताकतवर शक्तिशाली शक्तिशाली। मोटे होने का मतलब ताकतवर नहीं होता, मोटापा तो शरीर को कमज़ोर बनाता है। समीर ने कहा, लेकिन मम्मी, मैं इतना मोटा क्यों हूँ? मम्मी ने कहा, क्योंकि तुम तली चीज़ें ज़्यादा खाते हो, तुम्हें पिज़्ज़ा, नूडल्स, चिप्स बहुत पसंद हैं। जब मैं तुम्हारे टिफ़िन में हरी सब्जियाँ और फल रख देती हूँ, तुम ठीक से खाते ही नहीं हो। समीर ने कहा, लेकिन मम्मी, मुझे सब्जियाँ पसंद नहीं हैं। मुझे गोलगप्पे और चाट पकौड़ी बहुत स्वादिष्ट लगती है। स्वादिष्ट बहुत अच्छी लगती है, गोलगप्पे और चाट पकौड़ी। मम्मी ने कहा, ये चीज़ें कभी-कभी खाओ तो ठीक है, लेकिन इन चीज़ों को हम अच्छा भोजन नहीं कह सकते। समीर ने कहा, फिर अच्छा भोजन क्या होता है? मम्मी ने कहा, ऐसा भोजन जो हमें ताकत दे, शक्ति दे, जैसे रोटी, चावल, दाल, दूध, दही, पनीर, सब्जियाँ और फल। समीर ने कहा, पर मम्मी, मैं तो रोज रात को दूध पीता हूँ। मम्मी ने कहा, समीर, अब तुम बड़े हो रहे हो, केवल दूध ही काफी नहीं है, रोटी सब्जी खाओगे तो तुम्हें ताकत मिलेगी और मोटापा भी नहीं आएगा। समीर ने कहा, अच्छा, मैं ये सब खाऊंगा, मैं दौड़ में प्रथम आना चाहता हूँ। दौड़ में प्रथम, प्रथम क्या होता है? पहला नंबर जो होता है, फर्स्ट, मतलब फर्स्ट नंबर पे आना चाहता हूँ, पहले नंबर पे आना चाहता हूँ। मम्मी ने कहा, सिर्फ अच्छा भोजन करने से ही सब कुछ नहीं होता। तुम स्कूल से आकर घंटों तक टीवी देखते रहते हो, बैठे बैठे भी हम मोटे हो जाते हैं।
समीर ने कहा, फिर मुझे क्या करना चाहिए? मम्मी ने कहा, तुम्हें रोज थोड़ा घूमना भी चाहिए और पार्क में जाकर बच्चों के साथ खेलना कूदना चाहिए। इससे तुम्हारा शरीर मजबूत होगा और तुम बीमार भी नहीं पड़ोगे। देखिए, शब्द ज्ञान। भोजन का अर्थ क्या है? खाना। प्रथम का अर्थ पहला। तो बच्चों, आज से आपने भी अगर ज़्यादा तला हुआ खाते हो, बाहर का चाट, पकोड़े, जो भी ज़्यादा तला हुआ खाते हो तो वो आपने छोड़ देना है, आपने भी नहीं खाना। देखो, ये भाग नहीं सकता था। क्यों? क्योंकि ये फास्ट फ़ूड खाता है। ठीक है, आज से आप भी अगर ज़्यादा खाते हो तो बिल्कुल नहीं खाओगे, फल, सब्ज़ियाँ, ये सब कुछ खाओगे। ये जो शब्दार्थ मैंने करवाए हैं, ये मैं नोटबुक में लिख के भेजूँगी और ये प्रश्न उत्तर भी नोटबुक में लिख लिख के भेजूँगी, आपने नोटबुक में लिखने हैं। समीर स्कूल क्यों नहीं जाना चाहता था? समीर मोटा था और उससे दौड़ा नहीं जाता था, इसलिए वह स्कूल नहीं जाना चाहता था। किसी की हँसी उड़ाना कैसी बात है? किसी की हँसी उड़ाना बुरी बात है। खेलने कूदने से क्या होता है? खेलने कूदने से शरीर स्वस्थ होता है और हम बीमार भी नहीं पड़ते। समीर स्कूल क्यों नहीं जाना चाहता था? क्योंकि वह मोटा था और उसे भागा नहीं जाता था। किसी की हँसी उड़ाना बुरी बात है। खेलने कूदने से शरीर हमारा स्वस्थ होता है, मज़बूत भी होता है और हम बीमार भी नहीं पड़ते हैं। उसके बाद है प्रश्न दो, रिक्त सही शब्द चुनकर रिक्त स्थान भरिए। जब समीर स्कूल से घर आया तो वह डैश नहीं था, वह खुश नहीं था, है ना? जब समीर स्कूल से घर आया तो वह खुश नहीं था। हाथी भी तो डैश होता है। आपने ये ध्यान से पढ़ना है, कहीं नहीं था पूछा है उन्होंने, ये नहीं पूछा वह डैश था। अगर ये होता वह डैश था तो हम क्या लिखते? दुखी। वह डैश नहीं था तो खुश, वह खुश नहीं था। हाथी भी तो डैश होता है, मोटा। ये पीडीएफ भेजूँगी, आपने कंप्लीट करना है। तुम्हें रोज डैश चाहिए, घूमना। हमें प्रतिदिन डैश करना चाहिए, भागना या व्यायाम। नहीं, व्यायाम करना, हमें प्रतिदिन व्यायाम करना चाहिए। किसने कहा? मतलब ये जो बात लिखी हुई है ये किसने कही? क्यों, क्या हुआ? ये बात किसने कही थी? मम्मी ने। मम्मी ने कही थी तो हम यहाँ टिक कर देंगे। मैं स्कूल नहीं जाऊँगा, ये बात समीर ने कही थी ना, यहाँ टिक करेंगे। हाथी भी तो मोटा होता है, ये बात किसने कही थी? समीर ने। बैठे बैठे भी तो बैठे बैठे भी हम मोटे हो जाते हैं, ये बात मम्मी ने।
उसके बाद जो ये जो वाक्य लिखे हैं, इनमें से जो वाक्य सही है उसके आगे सही का निशान लगाना है, जो वाक्य गलत है उसके आगे गलत का निशान लगाना है। तुम्हें रोज घूमना नहीं चाहिए, ये बात गलत। पार्क में जाकर बच्चों के साथ खेलो, ये बात सही। इससे शरीर मजबूत होगा, ये बात मम्मी ने कही थी ना कि तुम रोज खेला कूदा करो, शरीर मजबूत होगा। तुम बीमार भी पड़ जाओगे, माँ ने कहा था अगर तुम खेलोगे कूदोगे तो बीमार नहीं पड़ोगे, ये बात नहीं आई है इस पाठ में, तुम बीमार भी पड़ जाओगे, ये बात इस पाठ में नहीं आई। ये माँ ने बोला तुम बीमार भी नहीं पड़ोगे, तो ये बात गलत। तो बच्चों आपने भी अपना काम कंप्लीट करना है। Okay, take care.